Hi guys, my name is Adnan Khan and welcome back to my YouTube channel. So guys, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं आहार की। आहार का मतलब क्या होता है? वो अन्न जो हम खाते हैं, मतलब हमारा खाना। तो इसके बारे में जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं, जिसकी रिक्वायरमेंट है हमारे kriya sharir में, इसके बारे में हम आज डिस्कस करने वाले हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। तो सबसे पहले चैप्टर यहाँ पर देखो, यहाँ पर हेडिंग है आहार। अब आहार क्या होता है? आहार मतलब हमारा अन्न जो हम खाना खाते हैं। अब जैसे कोई हमारा शरीर है, मैंने तुम्हें एक बात बताई थी, संसार में जितनी भी चीजें बनी हुई हैं वो सब किससे बनी है? पंच महाभूत से बनी है। इसलिए हम बोलते हैं संसार की सारी चीजें पंच भौतिक हैं। तो जो हमारा खाना होगा वो भी क्या होगा? पंच भौतिक होगा। ठीक है, जो हमारे शरीर को पोषण देगा वो कौन देगा? वो आहार देगा। लेकिन वो कैसा आहार होगा? वो पंच भौतिक आहार होगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल हमारे बॉडी के अंदर अगर रिक्त स्थान बनाना है, मतलब कैविटी बनानी है, तो हमें आकाश महाभूत की जरूरत है। इसी तरीके से अगर हमारी बॉडी के अंदर रक्त भरना है तो हमें अग्नि महाभूत की जरूरत है। इसी तरीके से जो हमारा पंच महाभौतिक आहार होता है, इसी से हमारे शरीर का पोषण होता है। अब अगर हम बात करते हैं आयुर्वेद में, तो आयुर्वेद में जो शरीर के मूल माने हैं, कौन से माने हैं? दोष, धातु एवं मल। ये तुमने आचार्य सुश्रुत का श्लोक भी देखा होगा, दोष धातु मल मूलम ही शारीरम। मतलब जो दोष है हमारे बॉडी के अंदर, वात पित्त कफ, धातु है रस रक्त मांस मेद अस्थि मज्जा शुक्र, तीन हमारे पास मल है, मूत्र, पुरीष और स्वेद। ये क्या है? हमारे शरीर के मूल है। और ये मूल भी किससे बनते हैं? ये मूल भी पंच महाभूत से मिलकर बनते हैं। और हमारा आहार भी कैसा होता है? पंच महाभौतिक होता है। इसका मतलब क्या है? आहार का जाठर अग्नि द्वारा पाक होना एवं अपने अपने समान गुणों वालों का पोषण करना एक महत्वपूर्ण कार्य है। इसका मतलब है जब हमने कोई आहार खाया तो उसका जाठर अग्नि द्वारा पाचन होता है। जैसे मैं तुम्हें यहाँ पर दिखाता हूँ, देखो जैसे हमने कोई आहार खाया तो इसमें जाठर अग्नि अपनी क्रिया करेगी। जाठर अग्नि अपनी क्रिया करने के बाद इसको किसमें कन्वर्ट कर देगी? सार पार्ट में। ठीक है, सार पार्ट मतलब वो न्यूट्रिटिव वैल्यू जिसकी हमें नीड है, जिसको हम बोलते हैं आहार रस। ध्यान रखना, आहार तो अलग चीज होती है, आहार रस अलग चीज होती है। आहार के ऊपर जब जठर अग्नि अपनी क्रिया करती है तब वो आहार रस में उसको कन्वर्ट करती है। ठीक है, और सेकंड चीज क्या बनाती है? किट या फिर मल, जिसको हम बोलते हैं एक्सक्रीटरी वेस्ट। ठीक है ना, दो पार्ट में डिवाइड करती है। अब ये जो हमारा न्यूट्रिटिव वैल्यू है, सार, जिसको हम आहार रस बोलते हैं, फिर ये कन्वर्ट करती है रस धातु में, फिर रस से रक्त धातु, फिर मेद धातु, मांस धातु सॉरी, फिर मेद धातु, फिर अस्थि धातु, फिर Majja Dhatu, फिर शुक्र धातु। इस तरीके से फिर सातों धातुओं का निर्माण होता है। बात समझ आ रही है? तो अल्टीमेटली यहाँ पर हम क्या खा रहे हैं? आहार खा रहे हैं। आहार के खाने के बाद ही तो सारी धातुएं बन रही हैं। ठीक है, तो यही बात यहाँ पर बोली गई है। अब देखो यहाँ पर यही चीज लिखी है, आहार के ऊपर जब जठर अग्नि की क्रिया होगी तो सार पार्ट बनेगा, जिसको हम प्रसाद भी बोलते हैं और आहार रस बोलते हैं, जिससे रस धातु बनेगी। साथ में क्या बनेगा, किट या फिर मल पार्ट, जिसको हम एक्सक्रीटरी वेस्ट बोलते हैं। कहने का मतलब यहाँ पर सिर्फ इतना है, जो हम खाना खाते हैं वो पंच महाभौतिक होता है, हमारा शरीर भी पंच महाभौतिक होता है, हमारे जो शरीर के मूल है दोष धातु मल, ये भी पंच महाभौतिक होते हैं। तो हमारा पोषण कौन करेगा, पंच महाभौतिक आहार करेगा, क्योंकि हम भी पंच महाभूत से मिलकर बने हैं। ओके, अब आगे देखो, आहार शब्द की निरुक्ति। आहार शब्द की निरुक्ति आचार्य चरक ने यह श्लोक दिया है, तुम चाहो तो लर्न कर सकते हो। इसमें क्या लिखा है, जो वात पित्त कफ होते हैं हमारे शरीर के स्तंभ माने गए हैं। अगर तुमसे कोई पूछे आयुर्वेद के स्तंभ क्या है, तो आयुर्वेद के स्तंभ वात पित्त कफ है। पूरा आयुर्वेद वात पित्त कफ के ऊपर ही टिका हुआ है, इसके ऊपर ही चलता है। तो इसलिए वात पित्त कफ को क्या माना गया है, आयुर्वेद के स्तंभ या फिर हमारे शरीर के भी स्तंभ माना है इसको, ठीक है। और आहार को इन स्तंभों में प्रधान माना है, लेकिन जो आहार है, आहार को इन स्तंभों में भी क्या माना है, प्रधान माना है। प्रधान क्यों माना है, क्योंकि आहार ही इनका निर्माण करता है। जो वात पित्त कफ है, ये दोष है हमारे, इसका निर्माण कौन करता है, आहार ही तो करेगा। जब हम आहार खाएंगे, जिस आहार के अंदर आकाश और वायु ज्यादा होगी उससे वात बनेगा, जिसके अंदर अग्नि महाभूत की ज्यादा प्रधानता होगी उससे पित्त बनेगा, ठीक है, जिसके अंदर जल महाभूत की प्रधानता होगी उससे कफ बनेगा। तो अल्टीमेटली जो हम खाना खा रहे हैं, जो हम आहार ले रहे हैं, उन्हीं से ही तो दोषों का निर्माण हो रहा है। इसलिए आहार को सारे स्तंभों में प्रधान माना है। बात समझ आ रही है? अब आगे देखो, आचार्य चरक ने आहार की प्रशंसा निम्न प्रकार की है। आचार्य चरक ने जो हमारा खाना है उसकी प्रशंसा की है, किस तरीके से की है, उसके लिए पहला पॉइंट देखो, आहार सभी प्राणियों का प्राण होता है। जो हमारा आहार होता है, खाना होता है, ये सभी प्राणियों का क्या होता है, प्राण होता है। हम सबको पता है, हम आहार नहीं खाएंगे तो जीवित नहीं रहेंगे, इसलिए सभी प्राणी इसे ग्रहण करने हेतु आतुर रहते हैं। तुमने देखा होगा चील को, कौवे को, ये हमेशा किस चीज की सर्चिंग में रहते हैं, ये हमेशा सर्चिंग में होते हैं किसी खाने की, चाहे कोई बाजरा मिल जाए, कोई गेहूं मिल जाए, जिससे खाकर अपना पेट भर सके। तो जितने भी प्राणी हैं यहाँ पर, वो सब खाने के लिए आतुर रहते हैं, मतलब बेचैन रहते हैं कि किसी तरीके से खाना मिल जाए, ठीक है। अगला पॉइंट लिखा है, ये शरीर का जीवन, प्रतिभा, सुख, संतोष, शरीर की पुष्टि, बल का कारण है। यह हमारी बॉडी को बल प्रदान करता है, हमें संतुष्टि देता है, हमें सुख देता है, हमें जीवन देता है और हमारे शरीर की पुष्टि करता है। किसी के अंदर मांस कम है, अगर वो ज्यादा मांस का सेवन करेगा तो सामान्य से सामान की वृद्धि होती है, तो उसके अंदर मांस ज्यादा बढ़ेगा, ठीक है। जो जिम वाले होते हैं वो क्या करते हैं, प्रोटीन की चीज लेते हैं ज्यादा, ताकि उनके अंदर प्रोटीन ज्यादा बढ़े, ठीक है। अल्टीमेटली प्रोटीन भी क्या है, हमारा आहार है, ठीक है। अब आगे थर्ड पॉइंट आता है इसके अंदर, तात्पर्य है कि बिना आहार के कोई कार्य संभव नहीं है, इसलिए आहार को सर्वश्रेष्ठ माना गया है। ये बात सच है, बिना आहार के कुछ भी चीज संभव नहीं है। आगे लिखा है इसके अंदर, आयुर्वेद में द्रव्य को पंच भौतिक माना है, मतलब जो हम आहार द्रव्य खाते हैं वो पंच महाभूत से मिलकर बना है। इसीलिए सभी आचार्यों ने पंच महाभूतों के अनुसार आहार द्रव्य के निम्न भेद बताए हैं: पार्थिव द्रव्य, आप्य द्रव्य, आग्नेय द्रव्य, वायव्य द्रव्य और आकाशीय द्रव्य। मतलब जिसके अंदर पृथ्वी महाभूत ज्यादा होगा उसको हम बोलेंगे पार्थिव द्रव्य। जिस आहार के अंदर जल महाभूत ज्यादा होगा उसे हम बोल देंगे आप्य द्रव्य। जिसके अंदर अग्नि महाभूत ज्यादा होगा उसे बोल देंगे हम आग्नेय द्रव्य। इस तरीके से तो हमें वन बाय वन ये द्रव्य के गुण और कर्म याद करने हैं, फिर अल्टीमेटली हमारा ये चैप्टर फिनिश हो जाएगा। तो पहला आता है इसके अंदर पार्थिव द्रव्य। तो पार्थिव द्रव्य के क्या गुण होते हैं यहाँ लिखा है, तुम्हें पता है पार्थिव के क्या गुण होते हैं। गुरु होता है, स्थूल होता है, एक जगह स्थिर रहने वाला होता है और गंध वाला होता है। शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध पढ़ते हैं ना हम, तो गंध से ही किसकी उत्पत्ति होती है, पार्थिव की, की उत्पत्ति होती है, पृथ्वी महाभूत की उत्पत्ति होती है। अगर हम बात करते हैं इसके कर्म के, तो ये हमारी बॉडी के अंदर गुरुता लाता है। अगर हम ऐसे आहार ज्यादा खाएंगे जिसके अंदर पृथ्वी महाभूत की प्रधानता होगी तो हमारी बॉडी के अंदर ये गुरुता लाएगा, स्थिरता लाएगा और कठिनता लाएगा, ठोस बनाएगा हमें। आगे लिखा है इसके अंदर आप्य द्रव्य, मतलब जिसके अंदर जल महाभूत की प्रधानता होगी। अगर हम ऐसे द्रव्य खाते हैं तो ये शीत होते हैं, इनका गुण गुरु होते हैं, स्निग्ध होते हैं और मंद होते हैं। इसके कर्म जैसे कि ये क्या करेगा, हमारी बॉडी के अंदर क्लेद बनाएगा, म्यूकस बनाएगा और स्नेहन करेगा। ठीक है, अब आगे चलते हैं। आगे आता है इसके अंदर आग्नेय द्रव्य। आग्नेय द्रव्य के गुण क्या हो सकते हैं, रुष्क, तीक्ष्ण मतलब पेनिट्रेटिंग, रुष्क मतलब रफ, ऊष्म मतलब हॉट और सूक्ष्म मतलब माइन्यूट। ये हमारी बॉडी के अंदर क्या करेगा, चमकाने का काम करेगा। कांति का मतलब होता है चमकाना, वर्ण हमें कलर प्रोवाइड करेगा, प्रकाश तथा पाचन यानी डाइजेशन का कार्य ये करेगा। ठीक है, अगला आता है वायव्य द्रव्य, मतलब जिसके अंदर वायु महाभूत की प्रधानता होगी। तो इसका गुण क्या है, जैसे कि वायु क्या होती है, रुष्क होती है, हल्की होती है, लघु और विशद। जहां हवा आती है वहां से मिट्टी उड़ाकर ले जाती है, मतलब क्लियर का भी काम करती है। तो इसका कर्म क्या है, ये हमारी बॉडी के अंदर रूक्षता लाएगा, लघुता लाएगा और विशदता, मतलब क्लींजिंग का काम करेगा हमारी बॉडी के अंदर। अगला आता है आकाशीय द्रव्य। आकाशीय द्रव्य के गुण देखो, ये सूक्ष्म होता है, विशद गुण वाला होता है, मतलब क्लियरेंस का काम करता है, और लघु, लघु का मतलब होता है ये लाइट वेट का होता है। यह हमारी बॉडी के अंदर शौशीर्य करता है, मतलब रिक्त स्थान का निर्माण करता है। तुम्हें पता है जितनी भी कैविटी होती है हमारे अंदर वो सिर्फ किससे बनी होती है, वो आकाश महाभूत से मिलकर बनी होती है। अगला ही हमारी बॉडी के अंदर लाइट वेट करता है, लघुता लाता है, हल्कापन ये लाता है। ठीक है, तो ये हो गए हमारे पांच भेद आहार के। ये तुम्हें पांच भेद के गुण और कर्म एज इट इज लर्न करने हैं, ये इंपॉर्टेंट है। अगर आहार आता है पांच नंबर में तो तुम इतना लिख सकते हो, जनरली ये पांच नंबर में ही पूछा जाता है, तो तुम्हें सिर्फ इतना ही लिखना है इसके बारे में। बस मैं आज की वीडियो को यहीं स्टॉप करता हूँ। अगर तुम्हें ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज इस वीडियो को जरूर लाइक कर कर जाना। मुझसे कुछ भी पूछना है तो तुम मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। और अगर मेरे चैनल पर अभी विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो, जिससे मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। Okay, thank you so much.